नमस्ते आदा, I on behalf of the district administration बारा मुला, वेलकम श्री मनोज सिनहा जी, ओनरेबल लेटनें गवर्नर, यूटी अफ जमू कश्मीर तु बारा मुला, सर बारा मुला में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन, खुशामदीद, सर जैसे कि आप जानते हैं कि बारा मुला जैसे समवेदनशील, Sensitive Border District में, आपके आने के बाद हमने सफलता के कई नए आयाम तै किये हैं, आपकी लगातार guidance, motivation और निर्देश अनुसार सर, हम हर शेतर में, चाहे खेती हो, पशुपालन, self-help groups हो या बेसिक सेवाएं, जैसे health, education, infrastructure, इतियादी, हमने saturation अप्रोच को लागू करने की कोशिश की हैं। आपके और चीफ रिक्ट्री सर की लगातार monitoring का ही असर है, कि सर, आज इन दो वर्षों में, institutional delivery 75 से 98.6% पहुँची है, immunization 74 से 100%, milk deficit से आज हम milk surplus हुए है, apple production 300,000 metric tons से, आज 500,000 metric tons हुआ है, oil production जो 20,000 quintals था, आज 80,000 quintals हुआ है, सारे out of school children को हमने enrollment करके, DSE की survey से पता चलता है कि 12 मुला highest enrollment drive की है, IMR हो, MMR हो, SAM या MAM babies हो, उन सब का जो दर है वो बहुत तेजी से गिर रहा है, सर, हम single से double cropping की तरफ जा चुके हैं, mustard cultivation हो, honey integrated farming हो, इन सब हमने नई approach को अपनाया है, 70,000 महिलाएं हमारी self-help groups की हमारे साथ जुड़ी हुई है, e-governance में भी, सर हमने बहुत जादा initiatives पूरे जेंड के में लिए और बारा मुला में भी, जिसकी वज़ा से transparency और accountability में हम एक next level तक पहुँच पाएं हैं, CapEx budget जो 2020-21 में 237 करोड था, आज 8 गुना बढ़के 1500 करोड केवल बारा मुला का ही हुआ है, जिसकी वज़ा से हमने 1500 काम, सर, इस साल पूरे कियें, इसी के फलस्वरूप सर, आज 5 aspirational districts में best performance award सर, almost 25 करोड के बारा मुला ने जीते हैं, और सर, ये बताते हुएं मुझे बड़ा ही हर्श और उलास हो रहा है, कि आपकी leadership से 12 मुला को हाल ही में, प्रधान मंत्री जी ने PM Excellence Award भी Civil Services Day पर परुस्कृत किया है सर, सर, जैसे कि आप कहते हैं, कि देश के विकास के लिए राज्य का विकास जरूरी है, और राज्य के विकास के लिए जिले का विकास जरूरी है, सर, उसी भावना से हमारी पूरी टीम कारियरत है, आज Transit Accommodation जो कहजबाग बारा मुला में भी हमने, आपके दिये गए आदेश अनुसार सर, DMRR Department और R&B Executing Agency के द्वारा, चालीस करोड की लागत से, 21 ब्लॉक्स सर बना रहे हैं, जिसमें 3.36 फ्लाट से, आज सर, आज आपके कर कम लो द्वारा, सर, 192 फ्लाट से, जिसमें सर, 12 ब्लॉक्स हैं, उनका उधगातन होगा सर, और रहे हैं, जिसमें एट ब्लॉक्स शेएं प्लॉक्स ब्लॉक्स बागत कर दो दो मेंदान होगाई भूलाट से, जिसे 75th year अमरत काल, जिसमें प्रभाई पर इनपने की लिए प्सक्राइब, तीम JNK जिस्परेट भर कमिटमेंट और विए जिसे, and we assure you sir that we will strive to take this UT to the next level of governance of your vision thank you sir